दोस्तों हम लोग देखते हैं LMC वक्र का मतलब है Long Run Marginal Cost वक्र कर्व दीर कालीन सीमान्त लागत वक्र आपने देखा था कि और इसमें भी आप देख सकते हैं कि SAC कई SAC से हम एक LAC को ब्यूत्पन करते हैं अर्थात अल्प कालीन और सत लागत वक्रों से दीर कालीन और सत लागत वक्र को ब्यूत्पन किया जाता है बिल्कुल सेम वही चीज इसमें भी है इसमें क्या है जो सौट रन अल्प कालीन सीमान्त लागत वक्र होते हैं उन वक्रों से दीर कालिन सीमान तलागत वक्र व्यूत्पन किया जाता है तो आईए इसको हम इस चित्र के माध्यम से देखते हैं दोस्तों एलेंसी को व्यूत्पन करने के लिए निकार बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा हमें कि इलेंसी वक्र पर इससी वक्रों को खींच लिजिए या इससी वक्रों को खींच करके बाद में इलेंसी वक्र खींच लो अब जहां पर इससी वक्र इलेंसी वक्र को ध्यान से सुनिएगा जहां पर अल्प कालीन आउसत लागत वक्र दीर कालीन आउसत लागत वक्रों को टच कर रहे हैं LAC को SAC वक्र जहां पर टच कर रहे हैं उस जगह से LAC को SAC 1 कहां टच कर रहा है C पांट पर तो यहां से एक सीधे लंब डाल दीजिए SAC 2 यह LAC को यहां पर टच कर रहा है यहां से लंब डाल दीजिए इसके बाद में जो SAC 3 है ये LAC को यहाँ पर टच कर रहा है इस जगे से यहाँ के लिए लंब डाल दीजिए अब इसके बाद में ये करना है आपको इसको पहले हम लिख देते हैं SAC 3 इसके बाद में इतना काम हो गया कि LAC वक्र पर SAC वक्र जहाँ टच कर रहे हैं उन टचिंग पॉइंट से हमने X अच पर लंब डाला लंब डाल दिया आप क्या करेंगे जो SMC वक्र है इनको खीचेंगे पहले लेकिन हम बाद में इसको समझा रहे हैं कि SMC वक्र ये है 1 SMC वक्र 2 SMC 3 इनको जब खीचेंगे तो जहां पर ये लंब को कट करेंगे लंब को लंब क्या था CQ1 इसको A बिंद पर कट कर रहा है SAC 1 LAC वक्र को जहां पर टच कर रहा था उस जगह से जब हमने लंब डाला उस लंब को SMC वक्र 1 ने A बिंद पर टच किया टच किया या काटा टच ने किया काटा उसके बाद में SMC 2 ने कहां काटा है लंब को इस जगह पर E पॉइंट पर और SMC 3 ने कहां इस जगह पर तो ये जो कटिंग पॉइंट है कट अतवा टच यहां पर कट किया यहां पर कट किया यह यह टच है तो इन बिंदूं को मिलाने से इन इन बिंदूं को मिलाते वे जो हम वक्र खिंचेंगे उस वक्र को कहेंगे LMC वक्र एक बार चाहे फिर से आप समझ लीजिए LAC वक्र पर जहां जहां पर SAC वक्र टच कर रहा है उस टच वाले इस परस बिंदूं से लंब खिंचेंगे समानतर रेखा पर या एक सच पर समानतर रेखा नहीं एक सच पर लंब डालेंगे और उस लंब को या उन लंबों को जहां पर क्रमसा SMC 1, SMC 2, SMC 3 कट करेंगे उन कट वाले बिंदूं से जो हम मिलाते हुए वक्र खिंचेंगे उस वक्र को LMC वक्र कहेंगे मतलब यह है कि SAC से LAC बनाया जाता है और SMC से LMC लेकिन LMC बनाने के लिए हमें SAC की भी जरूरत है LAC की भी जरूरत है लंब की भी जरूरत है SMC की भी जरूरत है तो उम्मीद है यह चीज भी आपको समझ में आई होगी बहुत बहुत धल्यमात की भी जरूरत है SMC Moderator